दोस्तों, स्वागत है आपका। आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ एक नए और प्यारे से टॉपिक के साथ। ज्योग्राफी के संदर्भ में जो यूपीएससी में तैयारी कर रहे हैं और जो ज्योग्राफी से रिलेटेड यानी कि जो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, कॉलेज लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। आज हम बात करेंगे ptolemy के बारे में, भौगोलिक विचारधाराओं के संदर्भ में ptolemy के संदर्भ में बात करेंगे आज। आज देखते हैं ptolemy के बारे में। आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। अगर मैं, मुझे सही लगता है तो आप इस वीडियो को अच्छा रिस्पॉन्स देंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करेंगे, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब तो करेंगे ही करेंगे, जैसा कि मैं मानता हूँ। चलिए शुरू करते हैं, आपका टाइम ज़्यादा ज़ाया नहीं करते हैं, शुरुआत करते हैं। ptolemy का योगदान हम देखते हैं। अब देखिएगा, ptolemy के टाइम पीरियड को लेकर दो बातें मिलती है, हम दोनों देख लेते हैं, अलग-अलग बताते हैं। कंट्रीब्यूशन ऑफ ptolemy की बात करें तो इन्हें देखिएगा, इसका टाइम पीरियड देखें तो 90 ईस्वी से एक सौ अड़सठ ईस्वी तक का टाइम पीरियड इनका माना जाता है एक संदर्भ में, और दूसरे में 100 से एक सौ अठहत्तर के मध्य माना जाता है। अब इनका जो पूरा नाम है ना, इनका पूरा नाम है क्लाडियस टोलेमस। ptolemy का पूरा नाम है क्लाडियस टोलेमस। ये मिस्र के निवासी थे, मिस्र के ये निवासी थे, ठीक है। इनके समकालीन हुए थे मेरिनस। अब मेरिनस ने क्या कहा देखिएगा, इनके समकालीन थे ptolemy के सम, समकालीन जो थे वो थे मेरिनस थे। उन्होंने क्या कहा, ज्ञात विश्व का मानचित्र सुधारने की दिशा में एवं वर्णनात्मक भूगोल पर विशेष कार्य किया। इन इनके समकालीन थे ना ये मेरिनस, इन्होंने किया था, ठीक है। अब बात करते हैं आगे। अब इनके बारे में देखा जाए, इनके बारे में इनकी रचनाओं को देखें, रचना इनके बारे में पूछी पूछ ली जाती है, इनकी रचनाओं को, इनकी रचनाओं को देखते हैं, ठीक है। इनकी रचनाओं को देखें तो सबसे पहले इनकी रचना देखें, ज्योग्राफिक सिंथेसिस, ये भौगोलिक ग्रंथ है, ये भूगोल का ग्रंथ है ज्योग्राफिक सिंथेसिस, और ये आठ खंडों में विभक्त हैं। ptolemy का ज्योग्राफिक सिंथेसिस जो है ये आठ भागों में या आठ खंडों में विभक्त है। इसमें क्या है, ये मानचित्र प्रक्षेप एवं मानचित्र निर्माण, ये देखिए मानचित्र प्रक्षेप यानी प्रोजेक्शन, और मानचित्र प्रक्षेप और मानचित्र इसमें निर्माण इसके अंतर्गत है। अब बात करें Oliver Thomson, Oliver Thomson, Oliver Thomson ने क्या कहा वो देखिएगा। Oliver Thomson instructions in map drawing, ये इनका ग्रंथ है। इसके अंतर्गत इन्होंने क्या कहा देखिएगा, इस ग्रंथ में मुख्यतः निम्न बातों पर प्रकाश डाला गया। किस किस बातों पर प्रकाश डाला गया वो देखिए। मानचित्र कला के सिद्धांत, अक्षांश देशांतर रेखाओं के चार्ट, उन्हें ज्ञात करने की विधि, शंक्वाकार प्रक्षेप रचना और वर्णनात्मक भूगोल, ptolemy का विश्व मानचित्र एवं मानचित्रावली जिसे एटलस कहा जाता है। फिर बात करते हैं ये गाइड टू ज्योग्राफी, एक इनका ग्रंथ है ptolemy का, गाइड टू ज्योग्राफी, ये ptolemy का ग्रंथ है गाइड टू ज्योग्राफी। उसके बाद एक ग्रंथ आता है अल्माजेस्ट, अल्माजेस्ट ptolemy का है। ये गणित एवं खगोल विज्ञान पर लिखा गया विस्तृत ग्रंथ है। इन ग्रंथों को आप तरीके से देखिएगा, अल्माजेस्ट बहुत महत्वपूर्ण है, ptolemy के संदर्भ में पूछा जाता है। अल्माजेस्ट जो ग्रंथ है वो ptolemy का है और ये ग्रंथ इसमें क्या है, इसमें गणित एवं खगोल विज्ञान पर लिखा गया ये विस्तृत ग्रंथ है। उसके बाद देखें ग्रही सिद्धांत, हाइपोथेसिस ऑन प्लैनेट्स, जो इसमें दिया गया ग्रही सिद्धांत क्या है ये देखिएगा। ग्रह ग्रही सिद्धांत अगली रचना है, अगला जो ग्रंथ है वो ptolemy का है ये, ठीक है। इसमें क्या है, ग्रहों की दूरी, गतियां, उपग्रह एवं गृह संबंधों व संबंधित सिद्धांतों पर प्रकाश डाला गया है, ठीक है। ग्रही सिद्धांत जो ptolemy का है उसमें क्या है, ये एक तो ग्रहों की दूरी, उसकी गतियां, उपग्रह एवं ग्रहों के संबंध में जो है इनसे संबंधित गतियों पर या इनके सिद्धांतों पर क्या डाला गया, प्रकाश डाला गया या इनके संदर्भ में बात की गई है। अगले ग्रंथ की तरफ बढ़े ptolemy के तो बात करें अनेलिमा, देखिएगा एन एनेलिमा क्या है ये, इसको देखें एनेलिमा, एनेलिमा ये ग्रंथ नक्षत्र, देखिए नक्षत्र विद्या, नक्षत्र विद्या वो विभिन्न प्रेक्षणों यानी कि विभिन्न प्रेक्षणों और ये ऑब्जर्वेशन, जो जितने भी ऑब्जर्वेशन इन्होंने किए, प्रेक्षण जो किए, ऑब्जर्वेशन की परिकल्पना एवं परिणामों से संबंधित हैं, से संबंधित है, ठीक है। अब बात करें भूगोल को देन. अब ptolemy ने भूगोल में क्या योगदान दिया, भौगोलिक विचारधारा में क्या योगदान दिया, उसकी बात हम करते हैं। यूनान और रोमन कालीन, रोमकालीन भूगोल के विकास का चरम उत्कर्ष का समकालीन है, यानी कि यूनान व रोमकालीन भूगोल के विकास का चरम उत्कर्ष का समकालीन है ये ptolemy, ठीक है। वो हिपाकस की इस विचारधारा का सबल समर्थक रहा, यानी कि प्रबल समर्थक रहा। हिपाकस की जो विचारधारा थी क्या थी, देखें कि अक्षांश देशांतर रेखाओं के जाल के द्वारा ही शुद्धता से मानचित्र बनाया जा सकता है। हिपाकस की जो विचारधारा थी इसका ptolemy जो है प्रबल समर्थक रहा। अक्षांश, ये विचारधारा क्या थी हिपार्कस की, वो देखें, अक्षांश देशांतर रेखाओं के जाल के द्वारा ही शुद्धता के से इन देखिए क्या कहना चाहते हैं, अक्षांश देशांतर रेखाएं इनके जाल के द्वारा ही हम शुद्ध मानचित्र बना सकते हैं। ये हिपार्कस की विचारधारा थी, इसका समर्थक थे ptolemy.
अब देखिएगा इन्होंने वर्णनात्मक या पारदर्शी भूगोल में भी योगदान दिया, उनके संदर्भ में बात कर लें। हम ये बड़ी चर्चा नहीं करके जो समरी के तौर पे बात कर रहे हैं, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो महत्वपूर्ण हो सकते हैं वो। प्रथम, द्वितीय एवं अंतिम खंड में पर्याप्त भौगोलिक वर्णन पाए जाते हैं, ठीक है। अब बात करें मानचित्र कला की। मानचित्र कला की बात करें तो अक्षांश देशांतर रेखाओं का व्यवस्थित जाल निश्चित दूरियों के आधार पर खींचकर उस पर विश्व मानचित्र खींचा। अक्षांश देशांतर रेखाओं के बीच का औसत अंतर स्वयं ptolemy ने ज्ञात नहीं किया। उसने इरेटोस्थनीज के स्थान पर पोसिडोनियस की गणना को अधिक सही माना। तो, तो इन्होंने जो ptolemy ने खुद ने, हालांकि जो औसत अंतर था अक्षांश देशांतर रेखाओं के बीच का, इन्होंने इसको ज्ञात नहीं किया। इरेटोस्थनीज का जो था, इरेटोस्थनीज का जो मापन था उसके स्थान पर पोसिडोनियस की गणना को इन्होंने सही माना। किसने? ptolemy ने। ये देखिए कि इन्होंने ये मानचित्र कला में ये अक्षांश देशांतर रेखाओं को लेकर ये इन्होंने ये मानचित्र खींचा, इसको देखिएगा आप, ठीक है। ये प्रक्षेप दिया, ये ptolemy का प्रक्षेप है। लंब कोणीय प्रक्षेप द्वारा ग्लोब को दर्शाने की भी विधि इन्होंने समझाई थी ptolemy ने। ध्रुवीय क्षेत्र के लिए उसने गोलीय प्रक्षेप स्टेरियोग्राफिक, स्टेरियोग्राफिक प्रोजेक्शन दिया था इन्होंने। ये, ये प्रोजेक्शन इन्होंने दिया था, ptolemy का प्रोजेक्शन है ये, ठीक है। और जो इन्होंने देखिएगा ये इस तरीके से जब इन्होंने इस इन प्रोसेस की जो अक्षांश देशांतर की जो लाइनें हैं इन्होंने क्या बताया देखिएगा। ये यहाँ नंबर एक, यहाँ नंबर एक को इन्होंने कहा एगी सेवा, एगी सावा अक्षांश का दो, ये, ये जो है इक्वेटर हो गई, विषुवत रेखा हो गई। और तीन पे बात करें ये मारे अक्षांश है, और चौथे नंबर पर कर्क अक्षांश, कर्क रेखा ले ली, और पांचवें पे है जो ये रोड अक्षांश है, और ये जो छः इन्होंने लिया ये मूल अक्षांश लिया। ध्रुवीय क्षेत्र के लिए उसने गोलीय प्रक्षेप का उपयोग किया। ptolemy ने पहली बार, ptolemy ने पहली बार ज्ञात विश्व के 8000 स्थानों की अक्षांश देशांतर रेखाओं देशांतर सहित जो है संदर्भ नामावली भूगोल ग्रंथ भी इन्होंने दिया था, नामावली ग्रंथ भी दिए इन्होंने दी। अब बात करते हैं हिंद महासागर को आंतरिक सागर बताना। ptolemy ने क्या किया था कि जब मानचित्र इन्होंने बनाया तो उसके अंतर्गत जो हिंद महासागर है उसको आंतरिक सागर बता दिया, जो कि ये सबसे बड़ी भूल थी। एवं अफ्रीका और एशिया के चारों ओर देखिएगा, अब अफ्रीका और एशिया के चारों ओर के जो देश हैं, देश इनको गनिंटा महाद्वीप गनिंटा महाद्वीप का विस्तार होना ही है। अफ्रीका और एशिया के चारों ओर जो है देश इनको गनिंटा महाद्वीप का विस्तार ऐसे होना ही है, ठीक है। ये उसके बाद बात करें मानचित्र की, आप उन्होंने जो ptolemy ने मानचित्र दिया ना, उसकी महत्वपूर्ण बातों को आप देखें, इनकी महत्वपूर्ण बातों को देखें मानचित्र के संदर्भ में तो देखिएगा। अब बात करें उसके द्वारा पहली बार अक्षांश देशांतर रेखाओं के आधार पर विश्व का मानचित्र बनाया। इन्होंने जो है अक्षांश देशांतर रेखाओं के आधार पर विश्व का मानचित्र बनाया, सबसे पहली ये महत्वपूर्ण बात यह है, ठीक है। उसके बाद विश्व मानचित्र को दिन की लंबाई के अनुसार जलवायु खंडों में विभाजित किया। जो विश्व मानचित्र है उसको दिन की लंबाई के अकॉर्डिंग जलवायु खंडों में विभाजित करना, ये भी ptolemy की देन है। विश्व मानचित्र बनाने के साथ साथ उसने यूरोप, नील, वो काले सागर के निकट के 26 पारदर्शिक मानचित्र भी बनाए। संभवतः किसी भी भूगोलवेत्ता द्वारा बनाई गई पहली मानचित्रावली रही होगी। कितने? 26 पारदर्शिक मानचित्र। ये उस वक्त ptolemy ने इसके अकॉर्डिंग ये मानचित्र बनाया और ये दर्शाया। ये मानचित्र आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। हाँ, I hope ये आपको पसंद आया होगा। देखते हैं और, और भी इनके बारे में बातें हैं, चलते हैं बातें करते हैं आगे। ग्रह एवं नक्षत्रों की गतियों को देखें तो ptolemy ने भी अन्य यूनानी भूगोलवेत्ता की भांति पृथ्वी को सभी आकाशीय जो आकाशीय पिंड है पिंडों के मध्य में माना, परंतु उसने विभिन्न ग्रहों की स्थिति एवं कक्षा मार्ग अन्यों की तुलना में अधिक सही माना है। देखिएगा इन्होंने भी क्या किया, ptolemy ने जो अन्य यूनानी भूगोलवेत्ता है उनकी तरफ पृथ्वी को सभी आकाशीय पिंडों के मध्य मान लिया, परंतु उसने जो है विभिन्न ग्रहों की जो स्थिति है एवं कक्षा मार्ग है दूसरों की तुलना में इसको है नहीं अधिक सही माना। पृथ्वी द्वारा स्थान छोड़ देने पर आकाश में उड़ने वाले जीव एवं फेंकी गई वस्तुएं पृथ्वी के आगे चलने पर पीछे रह जाती। इन्होंने क्या कहा कि पृथ्वी द्वारा स्थान छोड़ देने पर जो आकाश में उड़ने वाले जीव हैं या फेंकी गई वस्तु जो है पृथ्वी के आगे चलने पर, पृथ्वी के आगे चलने पर ये जो फेंकी गई वस्तु है या फिर आकाश में कोई वस्तु फेंकते हैं तो ये पीछे रह जाती है। स्पष्टतः बात करें, स्पष्टतः उसे गुरुत्वाकर्षण एवं अन्य जटिल तथ्यों का बोध नहीं था। सोलह में कोपरनिकस ने वैज्ञानिक आधार पर ptolemy की कमियों एवं गलतियों को सप्रमाण सिद्ध किया। सप्रमाण किसने सिद्ध किया? कोपरनिकस ने किया, ठीक है, कोपरनिकस ने किया। उसके बाद देखें थेल्स क्या कहता। थेल्स भूगोल ही मानव के सबसे पुराने बौद्धिक कार्य का केंद्र रहा और पृथ्वी के आकार के बारे में इन्होंने बताया। अब बात करते हैं थियोफ्रेटस।
अब बात करें इनके बारे में, थियो थियो थियोफ्रेस्टस की बात करें तो तीन सौ सत्तर बीसी के समथिंग इनका कार्यकाल देखें। इन्होंने वनस्पति भूगोल का अध्ययन किया था। 370 में इन्होंने वनस्पति भूगोल का अध्ययन किया थियोफ्रेस्टस। प्लेटो की बात करें, ये संक्षेप में बात करें, प्लेटो टाइम पीरियड देखा जाए तो चार सौ अट्ठाईस ईसा पूर्व से तीन सौ अड़तालीस ईसा पूर्व। भू केंद्रीय सिद्धांत पर जोर इन्होंने दिया और पृथ्वी अंतरिक्ष के केंद्र में है एवं सभी आकाश से पेन पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं, ये प्लेटो ने बताया। इस विषय में प्रत्येक वस्तु को पूर्णता प्राप्त करना, ये क्या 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 कहना चाहते हैं कि प्रत्येक वस्तु जो है विश्व में जो प्रत्येक वस्तु है जो अपनी पूर्णता को प्राप्त करना चाहती है, पृथ्वी चपटी नहीं है, गोलाकार एवं वलयाकार है। इन्होंने कहा कि जो है विश्व की प्रत्येक जो वस्तु है वो अपनी स्थिति पूर्णता की स्थिति को प्राप्त करना चाहती है, इस कारण पृथ्वी चपटी नहीं है, ये या तो ये गोलाकार है या वलयाकार है। ये किसने कहा? ये कहा प्लेटो ने। उसके बाद अरस्तु की बात करें, अरस्तु आए, अरस्तु ने क्या कहा? जाओ और देखो और स्वतः निर्णय करो कि क्या कोई सिद्धांत स्वीकार योग्य है अथवा अस्वीकार योग्य, ये अरस्तु कहते हैं। फिर बात करें हेरा हेराक्लाइडस की, पोंडिकस की बात करें, हेराक्लाइडस पोंडि पोंडिकस क्या कहते हैं, इनको देखें। इन्होंने पृथ्वी का अपनी, देखो इन्होंने जो है पृथ्वी को जो अपनी किली, यानी कि एक कील है, अपनी किली पर घूर्णन घूर्णन को स्थापित किया कि एक पृथ्वी है जो एक कील की भांति एक किली पर क्या करती है, घूर्णन करती है। चलिए सर, आज ही आज बात होगी ptolemy के बारे में, और आगे हम और भी जो ज्योग्राफर हैं, ज्योग्राफर के संदर्भ में, भौगोलिक विचारधाराओं के संदर्भ में बात करेंगे। आपके पास भी एक ऐसा टॉपिक है जो आपकी तैयारी के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हम कोशिश करेंगे। उसी के रिलेटेड ज़्यादा कमेंट आए तो हम उस टॉपिक को ज़रूर डालेंगे। आपसे निवेदन, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको पसंद आया है तो इस चैनल को शेयर भी कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और कमेंट तो आपको करना ही है। नमस्कार।